बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, हमारे यूट्यूब चैनल Parwaz-e-Deccan के E-URDU RESOURCES यानी उर्दू के ऑनलाइन वसाइल में आप तमाम का इस्तकबाल है। ख़वातीन हज़रात, इससे पहले हम बारह एपिसोड पेश कर चुके हैं, क्योंकि हमारा मकसद ही है उर्दू दां अफराद तक उर्दू रसाइल, उर्दू किताबों का पहुंचाना, क्योंकि दुनिया आज बहुत तरक्की कर चुकी है। साइंस की कोशिशों ने बहुत सारी आसानियां फराहम कर दी हैं। हम चाहते हैं कि इन आसानियों का फ़ायदा उठाया जाए और तमाम लोगों तक इस तरह की चीज़ें पहुंचाई जाए। इसी कोशिश के तहत हमने ये सिलसिला शुरू किया E-URDU वसाइल का, ताकि E-URDU वसाइल के हवाले से लोग वाकिफ़ हो सकें। क्योंकि उर्दू की जो आबादी है, उर्दू बोलने वाले की जो आबादी है या उर्दू किताबों को पसंद करने वाले जो लोग हैं, वो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में फैले हुए हैं। सिर्फ हिंदुस्तान या पाकिस्तान और बांग्लादेश में ही नहीं, अच्छी खासी तादाद अमेरिका में है, लंदन में है, सऊदी अरब में है, ओमान में है। इन तमाम जगहों पर उर्दू का बोलबाला है। यही वजह है कि उर्दू ज़िंदा है। इसको और ज़्यादा सींचने की ज़रूरत है, इस ज़बान को और ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत है। तो ख़वातीन हज़रात, आज की इस एपिसोड में हम एक नए वेबसाइट पर जाएंगे। हो सकता है कि आप उससे वाकिफ़ हों, लेकिन जो लोग वाकिफ़ नहीं हैं उनके लिए नया है। उस वेबसाइट से एक रिसाला शाये होता है या उस इदारे से एक रिसाला शाये होता है जिसका नाम है सामाही तहक़ीक़ात इस्लामी अलीगढ़। ये रिसाला अलीगढ़ से शाये होता है और इस्लामी नुक़्ता नज़र को पस मंज़र बनाकर यह रिसाला शाये होता है। वो तहक़ीक़ात के हवाले से होता है, रिसर्च को फॉलो करता है, तहक़ीक़ और जुस्तजू के बाद जो नताइज बरामद होते हैं उनको पेश करता है। आइए देखते हैं उस वेबसाइट पर जा कर के कि वहाँ पर क्या क्या चीज़ें हमें मिल सकती हैं। तो आइए देखते हैं हम इस यूट्यूब चैनल को और बने रहे हमारे साथ आखिर में, क्योंकि हमारा मकसद है आवाम तक इस वीडियो को पहुंचाना ताकि लोग भी फ़ायदा उठा सकें।
ख़वातीन हज़रात, तो हम पहुँच गए समाई तहक़ीक़ात इस्लामी अलीगढ़ के पोर्टल पर। हमें गूगल पर जा कर के तहक़ीक़ात डॉट नेट टाइप करना है। नेट टाइप करते ही ये रिसाला, ये पोर्टल हमारे नज़र के सामने आएगा और हम इसके हवाले से यहाँ इंट्रोडक्शन पर जब जाएंगे तो ये सफ़ा खुल जाएगा और भी तमाम चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं, आप जा कर के उन तमाम चीज़ों को देख सकते हैं। समाई तहक़ीक़ात इस्लामी अलीगढ़, इसके जो मकासिद हैं वो उन्होंने यहाँ पर पेश कर दिया है। मैं चाहता हूँ कि वो मकासिद आपके सामने मैं पेश करूँ। इदारा तहक़ीक़ व तसनीफ़ इस्लामी के क़याम के चंद माह के बाद जनवरी उन्नीस सौ बयासी से इसके तर्जुमान तहक़ीक़ात इस्लामी की इशाअत अमल में आई। इसका ख़याल तो मुद्दत से जहन में करवटें ले रहा था, लेकिन इसका इजरा ऐसे हालात में हुआ कि इस तरह के इल्मी मुजल्लात के लिए जो ज़रूरी तैयारी मतलूब थी वो नहीं की जा सकती थी। जो वसाइल दरकार थे वो मफकूद थे। इसने जो मेयार अपने सामने रखा था उसके मुताबिक लिखने वाले भी पेश नज़र न थे। इसलिए बहुत से अहबाब और मुखलिसीन को शक था कि ये चल भी सकेगा या नहीं। मुझे याद आता है कि एक मजलिस में इसका खाका पेश किया गया तो एक साहिब इल्म ने सबसे पहले सरमाए का सवाल उठाया, फिर इसका जो अंदाज़ा उन्होंने बताया वह हिम्मत तोड़ने और इस अक़दाम से बाज रखने के लिए काफ़ी था। जब मैंने अपनी बेसरो सामानी का जिक्र किया तो उन्होंने कहा, फिर तो खाम ख्वाह मुजल्ला न निकालिए। उन्होंने अपने तजर्बात की रोशनी में बयान किया कि इस तरह की कोशिशें और अक़दामात होते रहे हैं और वो नाकाम भी होते रहे हैं, लेकिन खैर ख्वाहों की नसीहतों और मशवरों के ख़िलाफ़ अल्लाह ताला के भरोसे पर मुजल्ले की इशाअत का फ़ैसला किया गया। इसके करम का सदका, उसके करम का सदका कि उसने इस राह की मुश्किलात को आसान कर दिया और कदम कदम पर दस्तगीरी फरमाई। असहाब इल्म व फ़ज़ल ने जिस तरह इसकी पजीराई की, फराखदिली का सबूत दिया, मोहब्बत से नवाजा और अमलन बेगरज ताउन किया, इसे मैं अपनी खुशकिस्मती तसव्वुर करता हूँ। अल्लाह ताला उन सब मुआविनीन को अज्र अता फरमाए। उम्मीद है कि आइंदा भी इसका उनका ताउन हासिल रहेगा और उनके रशात कलम से तहक़ीक़ात इस्लामी के क़ारीन मुस्तफ़ीद होते रहेंगे। इस मुजल्ले के ज़रिए कोशिश ये रही कि इस्लाम की तालीमात को अपनी सही शक्ल में और बेहतरीन इल्मी उसलूब में पेश की जाए।
इन पर जो बैरूनी असरात पड़े हैं उन्हें दूर किया जाए। इख्तलाफी मसाइल को बहस व तमहीद के ज़रिए हल किया जाए। दौर जदीद में इस्लाम के बारे में जो गलत फहमियाँ पाई जाती हैं, उनका इल्मी अंदाज में इजाला हो और उसे एक ज़िंदा और इनकलाबी फ़िक्र की हैसियत से पेश किया जाए, जो आज के इंसान के पेचीदा तरीन मसाइल को भी हल करता और उसे दुनिया व आखिरत की कामयाबी से हमकनार कर सकता है। इस मुश्किल काम में उन सब अफराद का ताउन हासिल किया जाए जो मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में इस्लामी उलूम पर तहक़ीक़ी खिदमात अंजाम दे रहे हैं। अल्लाह का शुक्र है कि तहक़ीक़ात इस्लामी इसमें बड़ी हद तक कामयाब है और ये उसी का फ़ज़ल करम है कि इल्मी जरायद में वो एक इम्तियाज़ी मकाम हासिल कर चुका है। अहले इल्म ने इसे कद्र की निगाह से देखा है। इसके मज़ामीन हिंदू पाक के मुख्तलिफ़ इल्मी जरायद व रसाइल में नकल होते रहते हैं। इसके मुतअद्दिद मकालात के अंग्रेज़ी और अरबी तर्जुमे शाये हो चुके हैं। बाज़ मज़ामीन अलग से रिसालों और किताबों की शक्ल में भी आ चुके हैं। इल्मी इदारे इसके मकालात को अहमियत दे रहे हैं। बाज़ मज़ामीन को रिसर्च स्कॉलर ने मज़ीद तहक़ीक़ का मौजू बनाया है। इल्मी मबाहिस और वो जहाँ नहीं पहुँच सका है उसकी तलब जारी है। तहक़ीक़ात इस्लामी कोई इदारे के कारकुनों के अलावा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ़ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले मुतअद्दिद अहले इल्म व दानिश का भरपूर कलमी ताउन हासिल है। इसके अलावा दिल्ली, लखनऊ, कश्मीर, कलकत्ता, पटना, बनारस, हैदराबाद और बेंगलोर वगैरह की जामियात और तालीमी इदारों के असहाब कलम ने भी अपनी निगारशात से इसकी कदर कीमत में इजाफ़ा फरमाया है। मौज़ूआत के लिहाज से तहक़ीक़ात इस्लामी में अब तक तफसीर, हदीस, सीरत, सवाने, तारीख़, फ़िक़्ह, तसव्वुफ़, माशियात, समाजियात, माशरत और सियासत से मुताल्लिक़ मकालात शाये हुए हैं। बाज़ मौज़ूआत पर कम और बाज़ पर ज़्यादा। इसके साथ यह भी एक हकीकत है कि बाज़ समाजी उलूम बिल्कुल ज़ेर बहस नहीं आ सके हैं। उम्मीद है इन उलूम के माहिरीन इस तरफ तवज्जो फरमाएंगे और तहक़ीक़ात इस्लामी के मेयार को मज़ीद तरक्की देने में इदारा के साथ ताउन फरमाएंगे।
तहकीक़ात इस्लामी से उसके क़ारीन की रोज़ अफ़ज़ूं दिलचस्पी भी हमारे लिए तक़वियत का बाइस रही है। बाज़ मकामात पर तो इसकी इशाअत का इंतज़ार रहता है। इस तरह इसके गिर्द इल्मी फ़ज़ा बनती जा रही है। इल्मी व तहकीकी मज़ामीन बिलउमूम अपने खुश्क मज़ामीन की वजह से कम पढ़े जाते हैं। तहकीक़ात इस्लामी की कोशिश रही है कि इल्मी मवाद साफ़ सुथरी ज़बान में पेश हो और जहाँ तक मुमकिन हो अदब की चाशनी बरकरार रहे। तहकीक़ात इस्लामी जो एक फ़िक्री ग़िज़ा ग़िज़ा फ़राहम कर रहा है, उसकी तारीफ़ और तौसीफ़ भी होती रहती है और मशवरे भी दिए जाते हैं। एक मौके पर पाकिस्तान के मशहूर इल्मी व अदबी रिसाला सैयारा के मुदीर प्रोफेसर हिफ्ज़ुर्रहमान अहसन ने लिखा था, कोट, इदारा तहकीक व तसनीफ़, इदारा तहकीक व तसनीफ़ इस्लामी अलीगढ़ में बेश कीमत इल्मी व तहकीकी खिदमात अंजाम दे रहा है। इसके मुअक्किर तर्जुमान सहमाही तहकीक़ात इस्लामी को ये एज़ाज़ हासिल है कि इसका हर शुमारा अपने दामन में नहायत फ़ाज़िल अहल इल्म के बुलंद पाया तहकीकी मकालात को समेटे नहायत आबोताब के साथ मंज़र आम पर आता है और इल्म तहकीक के शायकीन की प्यास बुझाता है। हमारे इल्म की हद तक उस वक्त उर्दू ज़बान में बर आज़ीम पाकिस्तान और भारत में इस मेयार का कोई इल्मी व दीनी जरीदा शाये नहीं होता। सहमाही तहकीक़ात इस्लामी के हर शुमारा और सिलसिला मतबूआत की हर किताब को देखकर उनके फ़ाजिल मुरत्तबीन व मुअल्लिफ़ीन के हक़ में दिल से दुआ निकलती है। खुदा करे ये सिलसिला खैर इसी तरह कामयाबी के साथ अपने मकासद की तकमील में जारी रहे, बल्कि दूसरों के लिए रहनुमाई का फ़रीज़ा अंजाम देता रहे। माहनामा सैयारा, लाहौर, इशाअत ख़ास, फरवरी उन्नीस सौ इक्यानबे, सफ़ा पाँच सौ दो। ख़वातीन हज़रात, हम हमारे सामने ये जो इश्यूज़ का हिस्सा दिख रहा है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। आपके सामने ये पोर्टल पर 2021 का ये रिसाला शाये हो चुका है। तमाम के तमाम रिसाले यहाँ मौजूद हैं। 2022 का रिसाला नहीं आया क्योंकि सहमाही तहकीक़ात इस्लामी अलीगढ़ ये रिसाला सहमाही है, तीन महीने पर एक बार शाये होता है। जनवरी, फरवरी, मार्च का हो सकता है कि मार्च तक में आए। तो इस तरह से हम देखेंगे कि 2021 के चार रिसाले जनवरी, फरवरी, मार्च के सामने एक लिखा हुआ है, अप्रैल में जून दो लिखा हुआ है, जुलाई, अगस्त, सितंबर तीन लिखा हुआ है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ये चार लिखा हुआ है। तो इस तरीके से हम महीनों को पहचान सकते हैं कि ये किस महीने का रिसाला है। इसको डाउनलोड करने के लिए हम यहाँ पर सीधे जाएंगे ई बुक पर। देखिए ये तेज़ी के साथ डाउनलोड होना शुरू हो गया है, हो रहा है। इसी तरीके से डाउनलोड होगा। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके एक रख लिया है सामने, ये देखिए नज़र के सामने आपके। जनवरी ता मार्च उन्नीस सौ बयासी का यह रिसाला है और ये पहला रिसाला है। उस वक्त इसके निगरान मौलाना सदरुद्दीन इस्लाही और मुदीर सैयद जलालुद्दीन उमरी साहब हैं और उस वक्त इस रिसाले की कीमत पाँच रुपये हुआ करती थी। इसमें मुख्तलिफ़ तरह के मज़ामीन, हर्फ़ आगाज़ सैयद जलालुद्दीन उमरी साहब का है, फिर कुरान व हदीस में क़िस्से आदम व हव्वा पेश किया गया है, तहक़ीक़ व तनक़ीद इसमें है, बहस व नज़र है, तर्जुमा व तलख़ीस है, तआवुन व तबसरा है। ये तमाम चीज़ें मिल करके इस रिसाले को मुकम्मल करती हैं। ये दूसरा रिसाला अभी डाउनलोड हो रहा है। एक रिसाला और हम देखेंगे। ये देखिए, ये जनवरी फरवरी मार्च का रिसाला है, हमारे सामने आ चुका है। ये किताबें जो पब्लिश होती हैं वहाँ से इदारे से उसका जिक्र है। मुआविन मुदीर में मोहम्मद रज़ीउल इस्लाम नदवी साहब भी इसमें शामिल हैं। इसका I S S N number two three two one eight three three nine है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर तमाम चीज़ें इसकी हैं। मकाला निगार हजरात के लिए मकाला भेजने के लिए यहाँ पर दिया है, इसकी वेबसाइट दी हुई है। इसी तरीके से कांटेक्ट करने के लिए आपको मोबाइल नंबर है, अकाउंट नंबर है, तमाम चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं। आप इनसे राब्ता करके आप इसकी कापियाँ मंगा सकते हैं। यहाँ पर भी देख देखेंगे अगर हम हर्फ़ आगाज़, तहक़ीक़ व तनक़ीद, बहस व नज़र, सैर व समाने, तारुफ़ व तबसरा, मज़ामीन का अंग्रेज़ी ख़ुलासा, ये तमाम चीज़ें जो है यहाँ पर मौजूद हैं। तो इस तरीके से हम देखेंगे कि बेहतरीन रिसाला है। ये देखिए नया रिसाला भी खुल गया यहाँ पर अप्रैल जून का। तो इस तरीके से बेशुमार रिसाले यहाँ पर मौजूद हैं। आइए देखते हैं कि यहाँ पर किन किन ईयर के किन किन साल के रसायल मौजूद हैं। तो आप देख रहे हैं 2021 के चार रिसाले, इसी तरीके से 2020 के चार रिसाले, 2019 के चार रिसाले, 2018 के चार रिसाले, 2017 और हम आखिर में जाकर के देखेंगे तो 1922 से बयासी से आपके ये रिसाले बराबर मिलते जाएंगे, बराबर मिलते जाएंगे। आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। जिस भी साल का रिसाला आपको डाउनलोड करना है, ये यहाँ पर पीडीएफ का कॉलम दिख रहा है, हम यूँ क्लिक करते ही ये फ़ौरन डाउनलोड होना शुरू हो जाता है। तो मतलब ये है कि बहुत आसान है इन तमाम चीज़ों का महफूज करना। ख़वातीन हज़रात, तो आपने देखा कि आज हमने एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताया जो एक रिसाला अपलोड करती है, गो कि वो रिसाला प्रिंट भी होता है, उन्नीस सौ बयासी से लगातार पब्लिश हो रहा है, शाये हो रहा है, बड़ा मयारी रिसाला है और दीन और इल्मी बातों को लेकर के उसमें ज़्यादातर मज़ामीन शामिल होते हैं। ये हमारे लिए जो है अच्छी बात है, क्योंकि ये तहक़ीक़ी मकाला है, तहक़ीक़ के बाद मंज़र आम पर आता है, तो ज़ाहिर सी बात है कि ऐसे रिसालों को हमें फ़ौक़ियत देनी चाहिए। हमारा मकसद था इस वेबसाइट तक पहुंचाना, इस वेबसाइट तक ले जाना, बाकी पढ़ना, डाउनलोड करना ये आपकी अपनी ज़िम्मेदारी है और ज़रूरत भी है कि आप इस तरह से उर्दू अदब की, उर्दू रिसालों की, उर्दू किताबों की जो है आ, को महफूज करें और इनको पढ़ें ताकि जो मकसद है लिखने वाले का, जो मकसद है पेश करने वाले का और जो मकसद है हमारा, हम भी चाहते हैं कि मुताला ज़्यादा हो, हम भी चाहते हैं कि उर्दू ज़बान तरक्की करे, हम भी चाहते हैं कि दीन को समझना है तो उर्दू को पढ़ना होगा, क्योंकि ज़्यादातर किताबें, ज़्यादातर रसायल उर्दू में मौजूद हैं। तो हमारी ये कोशिश रहती है कि हम हर रोज़ एक नई वेबसाइट का तारुफ आपसे कराएं, उसके लिंक के बारे में बताएं और फिर कैसे डाउनलोड कर सकते हैं ये बताएं, क्योंकि बताना हमारा काम है। हम अगर नहीं बताएंगे तो आप नई टेक्नोलॉजी से या जो दूसरी कौमें हैं जिस तरह से वो आगे बढ़ रही हैं, हम नहीं पहुंच सकते। हमारा शऊर बालीदा होना चाहिए, हमारा शऊर पुख्ता होना चाहिए, हमारे अंदर सलाहियतें होनी चाहिए और सलाहियतों के लिए ज़रूरी है मुताले का होना। जब तक हम मुताला नहीं करेंगे, जब तक हम किताबों को पढ़ेंगे नहीं, जब तक हम जो है नई चीज़ों को सोच नहीं सकते, हमारा दिल सोचने और समझने की उस तरह से सलाहियत नहीं रखता जैसे कि आम लोग रखते हैं। तो ज़रूरत इस बात की है कि हम पढ़ें, पढ़ने के बाद हम किसी नतीजे पर पहुंच सकते हैं। बहरहाल इसी तरीके से बने रहिए हमारे इस यूट्यूब चैनल के साथ। हम नई नई वीडियो लेकर के आते रहेंगे, नई नई वीडियो और नए नए वेबसाइट से हम आपको वाकिफ़ कराते रहेंगे। हमारा काम गांव-गांव तक, करिया करिया तक जो है इन वीडियो को पहुंचाना, इन किताबों को पहुंचाना, ताकि लोग जो अभी भी सोए हुए हैं, लोग जो अभी भी गफलत में हैं, लोग अभी भी जो पिछले पीछे हैं, लोग अभी भी जो मेहनत मजदूरी कर रहे हैं, लोग जो आगे बढ़ना तो चाहते हैं लेकिन उन्हें प्लेटफार्म नहीं मिल रहा है, लोग जो रोज़गार तो करना चाहते हैं लेकिन उन्हें मालूम नहीं है, इन तमाम चीज़ों के लिए आप जुड़े रहिए हमारे इस यूट्यूब चैनल Parwaz-e-Deccan के साथ। हम लेकर के आएंगे इसी तरह की और भी नई नई मालूमात और नई नई मालूमाती वीडियोस, ताकि आप जान सके, पहचान सके। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।